नमस्ते बच्चों, आप सभी का आपकी अपनी इस यूट्यूब चैनल Hindi Wale Madsab पर मैं विनोद सरोवा एक बार पुनः अभिनंदन करता हूं। बच्चों, आज हम कक्षा-12 की विषय हिंदी अनिवार्य के प्रारूप लेखन, जिसमें पांच प्रारूप हैं, उनमें से एक ज्ञापन पर हम बात करने के लिए आए हैं। अंक भार चार अंक का नंबर रहेगा और उन्नीसवें नंबर के प्रश्न में अथवा वाला प्रश्न होगा। इसमें अर्धशासकीय पत्र हो सकता है, अधिसूचना हो सकती है, निविदा हो सकती है, विज्ञप्ति हो सकती है और ज्ञापन हो सकता है। तो आज हम ज्ञापन पर लेकर आए हैं। ये जो चारों चीज़ें हैं उनके विषय में पूर्व में बात की जा चुकी है। प्रारूप लेखन के नाम से एक प्लेलिस्ट है, आप उसमें जाकर देख सकते हैं। देखें कि ज्ञापन क्या चीज़ है, क्यों लिखा जाता है, इसकी मुख्य बातें क्या हैं और किस प्रकार से इसका उदाहरण हमें लिखना है, क्यों लिखा जाता है। हालांकि ये प्रश्न पूछा नहीं जाएगा, बावजूद इसके हमारे नॉलेज के लिए ज़रूरी है कि सरकारी पत्र व्यवहार में अपने समकक्ष या अधीनस्थ अधिकारी कर्मचारी को सामान्य संदेश प्रेषित करने के लिए इसे लिखा जाता है। तथ्य क्या क्या हैं या स्मरणीय तथ्य या ध्यान रखने योग्य बातें जो हैं कि इसे अन्य पुरुष शैली में लिखा जाता है। इसमें कोई प्र, किसी प्रकार का अभिवादन नहीं किया जाता, नमस्ते नमस्कार इत्यादि। पूरा ज्ञापन एक ही अनुच्छेद अर्थात एक पैराग्राफ में लिखा जाता है। ज्ञापन के आखिर में प्रशंसा सूचक वाक्य नहीं होते, जैसे धन्यवाद इत्यादि। प्रेषिती का या प्रेषितियों का हो सकता है एक या अधिक, तो ज़्यादातर इसमें प्रेषितियों होगा। प्रेषितियों का नाम जो है वह नीचे की तरफ है, बाईं नीचे बाईं तरफ लिखा जाता है। अब प्रश्न आपके सामने ये रहा कि सचिव, आप खुद क्या है सचिव, किसके? चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की तरफ से। आप स्वास्थ्य एवं चिकित्सा विभाग के सचिव मानते हुए अपने आप को एक ज्ञापन लिखिए जिसमें चौदह से अठारह वर्ष के बच्चों के लिए कोविड नाइन्टीन टीकाकरण से संबंधित सूचना हो। अब देखते हैं यहाँ उत्तर, क्योंकि उत्तर यहाँ से हम शुरू नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आप जानते इस बात को कि प्रारूप हमेशा नए पेज से लिखा जाता है। तो यहाँ देखेंगे, यहाँ उत्तर और बीचों बीच लिखा राजस्थान सरकार, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग, शासन सचिवालय। उसके बाद में क्रमांक लिखेंगे चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग दो हज़ार बाईस और तीस से तिरसठ। ये इसलिए मतलब तिरसठ तैंतीस नंबर इसलिए दे दिए हमने कि राजस्थान के तैंतीस जिले और सभी जिलों में एक एक जाना है। बस इस प्रकार से आप ज़्यादा कम ज़्यादा कर सकते हैं, तीस कोई भी गणितीय संख्या आप यहाँ लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। और इसके ठीक आगे वाली लाइन में ही दिनांक लिखी जाती है। पेज छोटा होने की वजह से ये यहाँ आगे, हालांकि दिनांक यहीं लिखी जानी है। उसके बाद में बीचों बीच आप लिखेंगे ये नाम ज्ञापन और उसके बाद में लिखेंगे विषय कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के संबंध में, ये विषय लिख दिया। उसके बाद में नया पैराग्राफ आप शुरू करेंगे और लिखेंगे कि विभाग द्वारा, विभाग आपने ऊपर लिख दिया, पाँच और छः अप्रैल दो हज़ार बाईस को पूरे प्रदेश में चौदह से अठारह आयु वर्ग के सभी बच्चों को कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन लगाने का अभियान प्रारंभ किया जा रहा है। किसके द्वारा? विभाग द्वारा। इस महत्वपूर्ण और बड़े अभियान में प्रत्येक अधिकारी और कर्मचारी का सहयोग अपेक्षित रहेगा। हमें प्रदेश के मतलब राज्य के प्रत्येक गांव, शहर, ढाणी के गली मोहल्ले, हर गली मोहल्ले तक अपनी पहुंच सुनिश्चित करनी है ताकि एक भी बच्चा वैक्सीन से वंचित न रह जाए। इसके लिए प्रत्येक चिकित्सालय में अपने क्षेत्र की भौगोलिक, सामाजिक और संसाधनों की स्थिति को, भाई भौगोलिक स्थिति वहाँ की क्या है, जैसे मान लो आप बात करें कि पहाड़ी एरिया है या जैसलमेर का थार का मरुस्थल है, तो अलग-अलग आपके वहाँ साधन संसाधन होंगे, उसी के हिसाब से आप और अपनी व्यवस्थाएं करें। तो और सामाजिक और जैसे ये शिक्षा का प्रचार प्रसार कम है तो हो सकता है वहाँ आपको लोग मना करते दिखें कि हमें वैक्सीन नहीं लगवानी, तो आप वहाँ समझाइश के तरीके से और संसाधन कि वहाँ तक पहुँचने का आपका जरिया क्या रहेगा, सड़क साधन है या नहीं है, आपके पास यातायात के क्या साधन है, कितने हैं, और उसके बाद आपको और कितने साधनों की ज़रूरत पड़ेगी, प्राइवेट साधन आपको किराए पर करना पड़ेगा, वैक्सीन रखने का जो भंडार है उसको कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है, तो इत्यादि उनके लिए आपको व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो उसके मद्देनज़र आप कार्य योजना बनाई जाए ताकि हर बच्चे का टीकाकरण संभव हो सके। और उसके बाद में हस्ताक्षर शासन सचिव की। अब बात आती है, ये महत्वपूर्ण बात यही थी कि प्रतिष्ठा में किस किस को भेज रहे हैं हम, निदेशक चिकित्सा विभाग, मुख्य चिकित्सा अधिकारी सभी जिले, सभी जिलों का मतलब तैंतीस जिले आ गए सभी, और सभी चिकित्सा अधिकारी समस्त, मतलब राज्य भर में जितने भी चिकित्सा अधिकारी हैं वो सारे लोग इसमें, वो सारे लोग, उन सारे लोगों के लिए ये पत्र व्यवहार किया जा रहा है। तो इस प्रकार से आपका ये ज्ञापन का चैप्टर आज यहीं खत्म होता है। अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे, तब तक आप देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।